हेलो वेलकम फ्रेंड्स, देख रहे हैं आप स्टार लाइफ और मैं तृप्ति आज आप सबके बीच लेकर आई हूँ ये खास प्रोग्राम स्टार लाइफ का स्पेशल एपिसोड के साथ, जहां हम बात करने वाले हैं bollywood की मोस्ट ब्यूटीफुल एक्ट्रेस रही, अपने हुस्न के साथ अपनी आवाज़ से भी, अनोखी आवाज़ से भी जादू चलाने वाली नाइन्टीज़ की सुपर हिट हीरोइन rani mukherjee के बारे में। bollywood के सबसे बड़े डायरेक्टर आदित्य चोपड़ा की पत्नी बनने के बाद रानी लाइमलाइट से दूर हुई। उन्होंने अपनी लाइफ को पूरी तरह से प्राइवेट कर लिया। एक पब्लिक फिगर होने के बावजूद क्यों उन्होंने अपनी लाइफ को प्राइवेट किया, इस बारे में rani mukherjee ने खुद ही खुलासे किए थे। जी हाँ, आज के खास प्रोग्राम के स्पेशल एपिसोड में हम इसी बारे में बात करेंगे कि क्या वजह थी कि रानी को देखते ही देखते bollywood की इस लाइमलाइट और चकाचौंध से खुद की लाइफ, पर्सनल लाइफ को प्राइवेट बनाना पड़ा। दरअसल इसके पीछे कारण रानी ने अपनी बेटी को करार दिया। बेटी की ज़िंदगी, बेटी की प्राइवेसी के लिए, बेटी के नॉर्मल लाइफ के लिए उन्होंने मीडिया के सामने, जहां मीडिया का कई तरह से शुक्रिया भी किया, तो कई लोगों के, मीडिया में शामिल कई लोगों के लिए उन्होंने अपनी नाराज़गी भी जाहिर की कि उनके बेटी का जो बर्ताव है यूं ही नहीं उनके प्रति नाराज़गी से भरा रहता है। इसके पीछे कारण है पेपराजी का कई दफ़ा उनकी प्राइवेसी पर दखल देना। आइए रानी का क्या कहना है बेटी को लेकर, उनसे दूरी बनाने को लेकर, प्रोफेशनल रहने को लेकर, बेटी के दुखी भरे व्यवहार को लेकर, देखिए स्पेशल रिपोर्ट। वेल, इस रिपोर्ट में आपको बताना चाहेंगे कि bollywood एक्ट्रेस rani mukherjee जिस तरह से सोशल मीडिया के सामने अपनी बेटी अदीरा के लिए रिक्वेस्ट करती नजर आई कि पेपराजी को समझना चाहिए कि वो अपनी बेटी को क्यों प्राइवेट लाइफ देना चाहती है, क्यों अपनी बेटी की प्राइवेसी को मेंटेन करने के लिए वो कहती हैं। इस रिपोर्ट में आपको बताना चाहेंगे कि यहाँ पर rani mukherjee ने ये कहा कि मैं पापाराजी को मना कर देती हूँ, जब भी वो एयरपोर्ट से आती हैं तो वो कह देती हैं कि साफ मैं मना कर देती हूँ कि बेबी की फ़ोटो नहीं क्लिक करना है। कारण क्या है ये आपको बताना चाहेंगे, क्योंकि पेपराजी बहुत काइंड होते हैं, इसलिए उन्होंने ये बात कही कि अदीरा जब चली जाती है तभी वो तस्वीरें लेते हैं। फोटोग्राफर्स जब भी उनकी बात नहीं मानते तो अदीरा को बहुत बुरा लगता है। दरअसल आपको बता दें कि उनकी बेटी को ज़रा भी पसंद नहीं है कि लोग उनकी तस्वीरें लें। उन्होंने ये बात कही कि जब उनकी तस्वीरें उन्हें पूछे बगैर ली गई तो अदीरा ने कहा, मम्मा ये भैया लोग बहुत गंदे हैं, ये हमेशा आपकी फ़ोटो लेते हैं। अदीरा उनसे पूछती है कि मम्मा आपकी ये तस्वीरें क्यों लेते हैं, तब वो बेटी से कहती हैं बाबू मुझे भी नहीं पता ये, क्योंकि अदीरा नहीं चाहती हैं कि उनके पेरेंट्स के बारे में वो जानकर प्रेशर में आए, उनकी पब्लिक लाइफ की वजह से वो परेशान हो जाएं। बता दें कि अदीरा को ज़रा भी पपराइजी का फ़ोटो क्लिक करना पसंद नहीं है। दरअसल अपनी एक्टिंग और आवाज़ से दर्शकों के दिलों को छूने वाली एक्ट्रेस रानी शानदार अदाकारी से फिल्म में समय-समय पर अपनी एक्टिंग का जलवा बिखेरती रही है। लंबे समय बाद मर्दानगी फिल्म से जिस तरह से माधुरी rani mukherjee ने दिल जीता, लोग जानते हैं कि रानी को जिस भी कैरेक्टर में डाला जाए वो उस कैरेक्टर की जान बन जाती है। अब adirachopra अपनी बेटी के बारे में रानी ने खुलासा करते हुए निजी ज़िंदगी के बारे में खुलकर मौका मिलते ही बात साझा की और कहा कि लाइमलाइट और सोशल मीडिया से वो खुद भी दूर रहती हैं और ख़ास मौके पर ही वो नज़र आती हैं। और उनके पति आदित्य और रानी की बेटी अदीरा को भी पब्लिक प्लेस पर जब देखा जाता है तो उनकी तस्वीरें लिया जाए तो वो ज़रा भी पसंद नहीं करते हैं। दरअसल आदित्य से शादी के बाद रानी की लाइफ पूरी तरह से बदल गई। आदित्य की ही तरह वो बिल्कुल प्राइवेसी मेंटेन करना पसंद करती है अपनी लाइफ को लेकर और अदीरा को अपनी तस्वीरें खिंचवानी बिल्कुल पसंद नहीं है, ये रानी ने तभी बताया। मीडिया से बातचीत करते हुए रानी ने ये जानकारी दी थी कि बेटी अदीरा को ज़रा भी पसंद नहीं कि फोटोग्राफर्स उनकी तस्वीरें लें, पापराइजी को अदीरा को प्राइवेसी देनी चाहिए, ये रानी ने कहा। गुस्सा भी जाहिर किया, भावुक भी नजर आई वो, घबराई भी वो नजर आई। उन्होंने कहा उनकी बेटी बहुत घबरा जाती है और बहुत ज़ोर ज़ोर से रोने लगती है जब भी उनकी तस्वीरें क्लिक की जाती हैं। रानी ने ये भी कहा कि मैं, उनके हस्बैंड आदित्य और अदीरा जब भी कहीं बाहर जाते हैं लोग तस्वीरें लेते हैं और उनकी बेटियां ये देखकर काफ़ी कंफ्यूज होती हैं। उनकी बेटी के लिए ना का मतलब ना और हाँ का मतलब हाँ ही होता है। वो साफ मना करती है कि मम्मा की तस्वीर नहीं, और जब वो देखती है कि उनके मना करने के बावजूद जब तस्वीर लिया जाता है तो वो फिर रो जाती हैं और रोते रोते अपनी बात मम्मा से करती हैं, माँ से खूब लड़ने लगती हैं, माँ भी बहुत घबरा जाती हैं। rani mukherjee ने बताया सिर्फ यही कारण है कि वो अपनी बेटी को बहुत कम ही मीडिया के सामने लाती हैं। बता दें कि अपनी बेटी के साथ स्ट्रॉन्ग बॉन्ड डेवलप कर रही रानी को बेटी को बहुत छोटी उम्र में अकेले छोड़कर फिल्मों की शूट के लिए बाहर निकलना पड़ा घर से, और इसी कारणवश वो अपनी बेटी के साथ हर वक्त नहीं रही। बेटी की हर छोटी से बड़ी खूबसूरत लर्निंग फेज को देख नहीं पाई। रानी अपनी फिल्मों के साथ जब इतनी बिज़ी रही हैं तो उन्हें अपनी बेटी के साथ हर लम्हे साथ गुजारने का मौका लॉकडाउन में मिला, जिसे वो ब्लेसिंग के तौर पर मानती हैं। अपने ज़िंदगी और अपने बच्चे के साथ की ज़िंदगी को, प्रोफेशनल लाइफ, पर्सनल लाइफ को बैलेंस करके चलने में रानी को कई हर्डल्स का सामना करना पड़ा। पेंडेमिक आने पर उन्हें मौका मिला वो अपनी बेटी को सबसे ज़्यादा समय दे सके। होम स्कूलिंग जब अदीरा कर रही थी तब वो अपनी बेटी के साथ ट्रैवल कर पाई, अच्छे अच्छे मेमोरीज बना पाई और इसे लेकर उन्होंने कहा कि अदीरा को अभी काफ़ी समय लगेगा ये समझने में कि पब्लिक लाइफ में एक सेलिब्रिटी को किस तरह की परेशानियाँ झेलनी पड़ती हैं। फर्स्ट स्टैंडर्ड में जब अदीरा अदीरा गई, स्कूल में वो जब गई सेकंड स्टैंडर्ड, तब उन्हें कई तरह की मस्ती करने में अलग अलग तरीके से लाइफ के फेज से गुजरना पड़ रहा है। ये सब देखते हुए रानी भी खुश होती हैं, लेकिन रानी का कहना है बेटी के साथ स्ट्रॉन्ग बॉन्ड शेयर करने के लिए उन्हें सबसे ज़्यादा उनके साथ समय गुजारना पड़ेगा और इसके लिए उन्हें अपने प्रोफेशनल लाइफ में हर्डल्स भी झेलनी पड़ेगी। वो जानती थी, इसीलिए उन्होंने बेटी और प्रोफेशन में सबसे पहले बेटी को चुना। फिर प्रोफेशनल लाइफ में जब आई वो तो बेटी अदीरा को कई बार रुलाना भी पड़ा, बेटी अदीरा को कई बार नाराज़ भी करना पड़ा, जिसका दुख समय समय पर उन्हें होता रहा है।
तो हमारे आज की स्पेशल रिपोर्ट में हमने आपको बताया adirachopra क्यों पेपराइजी से रहती हैं दूर और क्यों अपनी माँ को भी रखना चाहती हैं दूर, क्यों आखिर आदित्य चोपड़ा और rani mukherjee अपनी बेटी अदीरा को पेपराइजी के सामने लाने से बचते हैं। इसके पीछे सिर्फ और सिर्फ उनकी अच्छी परवरिश के साथ उनकी नॉर्मल लाइफ बनी रहे, इसके लिए rani mukherjee और आदित्य की सेक्रीफाइसेस हैं, जो कि प्रोफेशनल पेरेंट्स होने की वजह से ऑलरेडी अदीरा के साथ बहुत कम समय गुजार पाते हैं। अदीरा ज़्यादातर अपनी दादी और अपनी फैमिली के बाकी मेंबर्स के साथ रहती हैं, लेकिन rani mukherjee और आदित्य चोपड़ा अदीरा की प्राइवेट लाइफ के में किसी भी तरह की दखल अंदाजी ना हो, इसलिए खुद को भी लाइमलाइट से दूर बनाते हैं, ये भी उन्होंने खुलकर कहा। खैर, स्टार लाइफ के इस एपिसोड में इतना ही। तमाम bollywood की खबरों में बने रहने के लिए देखते रहें आप next9life. Till then bye bye and take care.